हेलो बच्चों, आज हम एल्बम चैप्टर की बुक वर्क करने वाले हैं। चलिए देखते हैं क्या है इसमें बुक वर्क। हाँ तो यहाँ पे दिया है सही विकल्प चुनकर टिक लगाना है। लाला सदानंद कैसे व्यक्ति थे? तो हमने कहानी पढ़ ही ली है, अब तक पढ़ चुके हैं तो हमें पता चल गया है। तो लाला सदानंद कैसे थे? परोपकारी व्यक्ति थे। ये रहा परोपकारी, इस पर आप टिक लगा दीजिए। दूसरा है पंडित जी कर्ज अदा करने के लिए बेचैन क्यों थे? क्योंकि वे किसी का उधार नहीं रखना चाहते थे, इसीलिए तो वे बेचैन थे ना कर्ज चुकाने के लिए। ठीक है, चलिए ग नंबर की तरफ बढ़ते हैं। शादीराम ने पैसा पैसा बचाकर अस्सी रुपये जोड़े क्योंकि वे लाला सदानंद का कर्ज चुकाना चाहते थे, इसलिए। ठीक है, आप उस पर टिक लगा दो। अब चलते हैं भाषा ज्ञान की तरफ। भाषा ज्ञान में दिया है कि निम्नलिखित शब्दों को ध्यान से पढ़िए। चलिए हम पढ़ लेते पढ़ लेते हैं थोड़ा सा। शरीर प्लस एक, शरीर प्लस एक शारीरिक हो गया। विज्ञान प्लस एक वैज्ञानिक हो गया। उद्योग प्लस एक औद्योगिक और लोक प्लस एक लौकिक। बच्चों आपने नोटिस किया यहाँ पे, यहाँ पे शरीर लिखा है और एक लगाया गया है और यहाँ पे क्या हो गया, अल्टीमेटली शारीरिक हो गया। अरे ऐसे कैसे, ऐसे कैसे हो सकता है ना? शरीर लिखा है और एक लगाया है तो शारीरिक होगा, शारीरिक होगा, लेकिन क्या लिखा है, शारीरिक हुआ लिखा गया है। फिर विज्ञान प्लस एक तो हमारे हिसाब से वैज्ञानिक होगा ना, तो क्या लिखा गया है, वैज्ञानिक लिखा गया है। उद्योग प्लस एक तो क्या हो जाएगा, हमारे हिसाब से औद्योगिक होगा ना, लेकिन यहाँ पे क्या लिखा गया है, औद्योगिक लिखा गया है, है ना। फिर लिखा गया है लोक प्लस एक, तो हम लिखेंगे लौकिक, ऐसा लिखेंगे ना, और लिखा क्या गया है, लौकिक। तो ये जो बदलाव हम देख रहे हैं ना इसमें, आखिर क्यों ऐसा हुआ है बदलाव, कोई तो कारण होगा। तो चलिए इसमें देख लेते हैं क्या कारण है। तो एक प्रत्यय लगाने पर, एक ये जो एक है ना, एक प्रत्यय लगाने पर पहले स्वर में परिवर्तन आ जाता है। अच्छा, एक प्रत्यय क्या है आप देख लेते हैं। एक प्रत्यय बच्चों देखिए, कोई भी शब्द के अंत में अगर कोई एक प्रत्यय जब जुड़ता है, एक जो शब्द है जुड़ता है, उसे हम क्या कहते हैं, प्रत्यय कहते हैं। किसी शब्द के अंत में जब एक प्रत्यय जुड़ेगा तो उसे हम प्रत्यय कहते हैं। ठीक है, याद रहेगा। अब देखते हैं एक प्रत्यय में कैसे कैसे बदलाव आते हैं। अ और आ अगर रहे किसी शब्द में तो वो आ में बदल जाता है। छोटी ई या बड़ी ई किसी शब्द में रहे तो वो ए में बदल जाता है। छोटा ऊ बड़ा ऊ और ओ रहे तो वो औ में बदल जाता है। ठीक है, अब देखते हैं कैसे बदला। शरीर के साथ इक लगाया तो शारीरिक होना चाहिए, तो शारीरिक कैसे हो गया। अब देखते हैं यहाँ पे, देखिए बच्चों मैं यहाँ पे बता रही हूँ आपको, ये शरीर लिखा है ना, ये स, स के साथ क्या है, आप एक बार उच्चारण करके देखो, ये तलाबिश है ना, स स के साथ अ जुड़ रहा है ना, स्वर वर्ण जुड़ रहा है ना, अ, स, आप बोल के देखो स, अ आ रहा है ना, तो ये इसका मतलब स के साथ अ जुड़ा हुआ है, स्वर वर्ण जुड़ा हुआ है। तो जब भी किसी शब्द के शुरू में अ जुड़ा हो तो उसके साथ अगर एक प्रत्यय अंत में लगाए तो वो अल्टीमेटली आ में बदल जाता है। जैसे हमने देखा अगर किसी शब्द के प्रत्यय लगाने से पहले स्वर में परिवर्तन देखना, हमें पता चला कि परिवर्तन कैसा हो जाता है, आ में परिवर्तन हो जाता है। जैसे शरीर, अ आ रहा है ना, शरीर के साथ अगर एक प्रत्यय लगे तो ये अल्टीमेटली आ में बदल जाता है। ये देखिए आ लिखा है ना, अगर किसी शब्द के यहाँ पे अ अंत में अ आए या आ आए तो ये आ में परिवर्तित हो जाता है। अगर किसी शब्द में ई से स्टार्ट, छोटी ई से स्टार्ट हो, शुरू हो या बड़ी ई से स्टार्ट शुरू हो और वो शब्द अगर एक प्रत्यय उसमें लगाए तो ये क्या हो जाएगा, आई में बदल जाएगा। जैसे हमने यहाँ पे देखा बी ज्ञानिक, ये छोटी ई से शुरू हो रहा है ना ये शब्द, बी विज्ञान प्लस एक, तो ये क्या हो गया, वैज्ञानिक हो गया, आई लग गया ना, देखो ये आई लग गया ना, आई वैज्ञानिक हो गया। उसी तरीके से कोई शब्द अगर छोटा ऊ बड़ा ऊ और ओ से शुरू हो तो वो उसकी जो शब्द बनेगी और अंत में एक प्रत्यय लगाए तो उसका जो शब्द बनेगा वो औ से स्टार्ट होगा। जैसे हमने देखा उद्योग, ये छोटा ऊ से बना है ना उद्योग, पहले क्या है छोटा ऊ है ना, और उसमें एक प्रत्यय लग गया तो ये क्या हो जाएगा, औद्योगिक हो जाएगा। उसी तरीके से लोक, ओ लगा है ना, ओ, ओ से शुरू हो रहा है और एक प्रत्यय लग जा रहा है तो यहाँ पे लौकिक हो जाएगा। तो बच्चों मैंने आपको यहाँ पे मोटे मोटे तौर पे आपको समझा दिया। कभी जब स्कूल, जब हमारी स्कूल खुलेगी और कभी हमें मौका मिले तो इसके बारे में मैं विस्तार से समझाऊंगी, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं कि नीचे दिए गए शब्द में एक प्रत्यय लगाकर अब हमें बनाना है। कि मैंने तो आपको समझा दिया थोड़े बहुत, आप देखते हैं यहाँ पे मास और एक प्रत्यय लगाना है तो मास में हमने एक प्रत्यय लगाया तो ये क्या हो गया, मासिक हो गया। उसी तरीके से सप्ताह में एक प्रत्यय लगे लगाएंगे तो क्या हो जाएगा, ये साप्ताहिक हो जाएगा। समाज में एक प्रत्यय लगाने से क्या हो जाएगा, सामाजिक। वर्ष में एक प्रत्यय लगाएंगे तो सामाजिक, सॉरी वार्षिक हो जाएगा, ठीक है। आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि ये आ, ये किस, ये जो वर्ण है ना, इस शुरू जो हो रहा है ये वर्ण, इसमें अंत में क्या आ रहा है उससे ध्यान में रखते हुए आप करना, ठीक है। अगर आ आए या आ आए तो वो अल्टीमेटली आ में बदल जाएगा, अगर छोटा ई बड़ा ई आए तो आई में बदल जाएगा, और अगर छोटा ऊ बड़ा ऊ और ओ आए तो औ में बदल जाएगा। उसी तरीके से विचार है तो वैचारिक कर दिया, एक लगाने से वैचारिक हो गया, दीन है तो दैनिक हो जाएगा, नीति है तो नैतिक हो जाएगा, और इतिहास है तो ऐतिहासिक हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। कोष्टक में दिए गए शब्दों में से सही शब्द चुनकर खाली स्थान को भरना है। बच्चों देखो यहाँ पे एक ही शब्द मतलब एक ही जैसा मिलता जुलता शब्द यहाँ पे दो बार लिखा गया है। एक शौक जिसमें छोटा एक एक मात्रा लिखा है और इसमें दो दिया गया है है ना? शौक और शौक। अब कौन सा कहाँ बैठेगा ये आपको पुट करना है। पहला वाला तो भर दिया गया है। बड़े भाई साहब को पढ़ने का शौक था मतलब शौकीन थे, शौक था, इसीलिए वो शौक वो शौक डबल वाला यहाँ पे बैठेगा। और जो सिंगल शौक है, शौक की बात है कि आप भाई साहब नहीं रहे मतलब दुख की बात यह है कि तो एक ही शब्द मिलता जुलता और दोनों का अर्थ अलग अलग है तो यहाँ पे बैठाया गया है। तो दूसरा है, सदानंद ने पंडित जी को भेंट की। सदानंद ने पंडित जी को क्या भेंट की? यहाँ पे देखो, शॉल दिया, साल दिया है या शॉल दिया है? तो ये जो शॉल है ना, ये चादर ओढ़ने वाला शॉल होता है तो यहाँ पे ये शॉल यहाँ पे बैठेगा। और इस डैश सर्दी बहुत पड़ी थी तो इस साल तो कौन सा साल होगा? ये वाला साल साल मतलब ईयर, है ना? तो इस साल सर्दी बहुत पड़ी थी। सदानंद की आ, स्त्री और स्त्री दूध लेने दौड़ी, कौन सा स्त्री होगा? आपको दोनों का मतलब पता होना चाहिए कि किसका मतलब क्या होता है। ये देखिए, ये स्त्री का मतलब होता है आयरन, आयरन, और इस स्त्री का मतलब होता है औरत, है ना, पत्नी। तो सदानंद की पत्नी दूध लेने दौड़ी, तो सदानंद की स्त्री ये वाला हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पे। और गरम डैश में कपड़े जल गए, तो यहाँ पे कौन सा होगा? गरम, गरम स्त्री में कपड़े जल गए, तो ये वाला, ये वाला होगा। यजमान को कहना उचित ना था, यजमान को क्या कहना उचित ना था? झूठा, झूठा ना झूठा, तो ये झूठा होगा ना, झूठा कहना उचित ना था। और झूठा मतलब खाने का, खाने के बाद जो झूठा होता है, झूठा होता है उसे कहते हैं झूठा। तो नौकर की जूठा भोजन कुत्ते को दिया, ये जूठा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे। नीचे लिखे शब्दों के दो दो अर्थ लिखना है। जैसे अंक मतलब दो अर्थ होता है, एक होता है गोद, दूसरा होता है संख्या। दूसरा है पत्र, तो एक होगा पत्र का मतलब होगा खत, दूसरा होगा पत्ता, ठीक है। और कर का होगा मतलब एक होगा करना, दूसरा होगा शुल्क, जिसे हम टैक्स कहते हैं, टैक्स कह सकते हैं, ठीक है। कर एक होगा करना, कर मतलब करना, कोई काम करना, और दूसरा शुल्क मतलब टैक्स। और यहाँ पे तीर दिया गया है, तीर का मतलब होगा एक नदी किनारा, जो किनारा होता है, चाहे कोई सा भी किनारा, उसे हम कहते हैं तीर। और एक होता है जो धनुष से निकलने वाली जो बाण होते हैं ना, उसे हम तीर कहते हैं, ठीक है।
तो ये सब हमने देख लिया। अब देखते हैं और क्या दिया गया है।
हाँ, संज्ञा के स्थान पर आने वाले शब्द को हम सर्वनाम कहते हैं। जैसे कि बच्चों, मैंने एक भी, एक बार मैंने आपको बताया भी था कि संज्ञा तो नाम होता है ना, संज्ञा नाम, और नाम के बदले हम बार बार तो नाम किसी अनुच्छेद लिखते हैं या किसी किसी के बारे में लिखते हैं, तो बार बार उनके नाम का उल्लेख ना कर कर उनके लिए हम हम क्या यूज़ करते हैं, क्या बैठाते हैं, वे, उनको, उसके उसके लिए, मैं, ये सब जो है ना, इसको हम सर्वनाम कहते हैं। तो देख लेते हैं यहाँ पे सर्वनाम क्या है। नीचे लिखे वाक्य में सर्वनाम शब्द रेखांकित कीजिए। वे गरीब थे परंतु दिल के बुरे न थे। तो इसमें कौन सा सर्वनाम है बताइए तो, कौन सा है? ये जो वे लिखा है ना, वे नाम के बदले हमने ये वे यूज़ किया ना, ये इस्तेमाल किया, तो ये क्या हो जाएगा, हमारा सर्वनाम हो जाएगा। फिर दूसरा में है क्या है, आ, मैं इनके इनकी एल्बम बनाऊंगा। तो ये जो मैं है ना, मैं, ये मैं सर्वनाम है, ठीक है। उसके बाद ये चित्रकला के बढ़िया नमूने हैं, तो इसमें कौन सा आ, कौन सा जो है सर्वनाम है, तो ये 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 जो है ना वर्ण, ये वाला सर्वनाम है। किसी के नाम के बदले, किसी के बारे में, किसी के नाम के बदले जो वर्ड्स हम यूज़ करते हैं उसे सर्वनाम कहते हैं। कुछ दिन बाद उन्हें जवाब में एक बीमा मिला, तो उन्हें जो यहाँ पे लिखा है उन्हें ये सर्वनाम है, ठीक है। अब दिए गए विशेषण शब्द को, शब्दों के लिए उपयुक्त विशेष्य लिखिए। आपको विशेष्य लिखना पड़ेगा। तो मैं आपको ये पाठ पढ़ा चुकी हूँ, फिर भी मैं आपकी हेल्प मदद कर देती हूँ कि किसके साथ क्या लगेगा। जैसे कि पुरानी पत्रिका है, ठीक है। उसके बाद चार महीना विशेष्य, सारा दिन, गरीब किसान, रंगीन चित्र, ठंडी सांस, मासिक पत्रिकाएं, सख्त लोहा, ऐसे हम लिख सकते हैं विशेष्य बताते हुए, ठीक है। आप देखते हैं दूसरा, यहाँ पे क्या दिख लिखा है, एक मारवाड़ी सेठ ने पत्र लिखा कि एल्बम भेज दो। यहाँ पे की का की का इस्तेमाल हम कैसे करते हैं। पंडित जी की आंखों में आंसू आ गए। इसमें देखो बड़ी की मात्रा लिखा है, ठीक है, मानते हैं बड़ी की मात्रा। अब आगे बढ़ते क्या लिखा है, पहले वाक्य में की का प्रयोग दो वाक्य को जोड़ने का काम कर रहा है। देखिए यहाँ पे एक मारवाड़ी सेठ ने पत्र लिखा कि पत्र लिखा कि इसमें छोटी की मात्रा है, एल्बम भेज दो। और दूसरे में हमने क्या देखा, पंडित जी की की इसमें बड़ी की मात्रा है, आंखों में आंसू आ गए। तो आखिर ऐसा क्यों? लिखते वक्त हमें ये डिफरेंस या ये आ, मानते हुए चलना पड़ेगा, ये जानते हुए चलना पड़ेगा कि छोटा ही कहाँ लगता है, बड़ा ही कहाँ लगता है, ठीक है। ये बच्चे हमेशा अक्सर भूल कर देते हैं। तो अगर आप ध्यान लगाओ, दो मिनट इस पे ध्यान आप एकदम अच्छे से दो ना बच्चों, ज़िंदगी भर आप नहीं भूलोगे। और हमेशा लिखते वक्त हमें तो हमेशा लिखना ही पड़ेगा।
तो ये भूल हम कभी नहीं करेंगे। आप ध्यान लगाओ पूरा अच्छे से। पहले वाक्य में की का प्रयोग दो वाक्य को जोड़ने का काम कर रहा है, ठीक है। कोई भी वाक्य, अगर कोई भी सेंटेंस हम बोलते हैं ना, हमने कहा कि मैं वहाँ जाऊँगा, तो यहाँ पे मैंने दो वाक्य को मिला के एक करके बता रही हूँ ना हमें किसी को, तो वहाँ पे की छोटा ई की मात्रा लगता है। जबकि सुन लो, फिर से एक बार बता रही हूँ, पहले वाक्य में की मतलब छोटा ई की मात्रा है, पहले वाक्य में की का प्रयोग दो वाक्य को जोड़ने का काम कर रहा है। हाँ, दो वाक्य जुड़ रहा है, वहाँ पे हमने देखा एक मारवाड़ी सेठ ने पत्र लिखा कि एल्बम भेज दो, यहाँ पे दो वाक्य जुड़ रहे हैं, इसीलिए हमने छोटाई की मात्रा लिखा है। जब दो वाक्य आपस में जुड़े तो वहाँ पे छोटाई की मात्रा होता है, ठीक है। यह योजक भी कहलाता है, ये एक जुड़ने वाला वाक्य भी कहलाता है और दो वाक्य को जोड़ने के काम आता है, ठीक है। दूसरे वाक्य में की का प्रयोग, इसमें देखो बड़ा ई की मात्रा है, दूसरे दूसरे वाक्य में की का प्रयोग दो वाक्य दो संज्ञाओं का संबंध बताने के लिए किया जाता है। अब संज्ञा क्या है, चाहे वो नाम हो या किसी जगह का नाम हो या पहाड़ का नाम हो या व्यक्ति का नाम हो, मतलब उस सेंटेंस में दो संज्ञा आनी चाहिए। अगर ऐसा कोई सेंटेंस हम देख रहे हैं तो उस वक्त लिखने के वक्त हमें की की इस्तेमाल किया जाए तो वहाँ पे हम क्या यूज़ करेंगे, कौन सा इस्तेमाल करेंगे, बड़ाई की मात्रा यूज़ करेंगे। और अगर जो सब दो शब्द दो वाक्य अगर जोड़ेंगे तो वहाँ पे छोटी की मात्रा, और अगर किसी वाक्य में हम दो संज्ञा देखेंगे, चाहे वो कोई सा भी हो, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक या भाववाचक, मतलब को दो संज्ञा जुड़ रहा है तो वहाँ पे हम बड़ी की मात्रा लगाएंगे, ठीक है। क्लियर हो गया की का प्रयोग। और एक बार है, और एक बात देख लीजिए, की का प्रयोग क्रिया के भूतकाल में भी किया जाता है, पास्ट के रूप में भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। की कब लगता है, जैसे देखिए मैंने पढ़ाई की, मैंने पढ़ाई में पढ़ाई कर चुकी हूँ, ये एक्चुअली इंडिफिनिट वर्ब में, इंडिफिनिट में दिया गया है, पास्ट में मैंने पढ़ाई की, कितना की ये नहीं दिया गया है, लेकिन मैंने पढ़ाई की, तो ये पास्ट इंडिफिनिट में है ना, है ना, मैंने पढ़ाई की। और इसका हम देख लेते हैं कुछ उदाहरण। इस अंतर को समझते हुए निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थान में की छोटाई की मात्रा या बड़ाई की मात्रा की भरिए। आप, आपको भरना है, देखिए मैं एक बार आपकी मदद कर रही हूँ। मैं यहाँ पे यहाँ पे लाला सदानंद अपने पुरोहित की विवशता को जानते थे। यहाँ पे देखिए बड़ाई की मात्रा लगाए, क्योंकि यहाँ पे दो संज्ञा है, दो नाम बताया गया है। लाला सदानंद ने, लाला सदानंद अपने पुरोहित की विवशता को जानते थे, तो लाला सदानंद एक संज्ञा और अपने पुरोहित, ये पुरोहित मतलब उनके जो पुरोहित थे, यहाँ पे दूसरा संज्ञा। तो ये दो संज्ञा जब आए किसी सेंटेंस में तो आप उसके बाद जो की यूज़ किया जा, मतलब लिखा जाता है उसमें बड़ाई की मात्रा होता है। क्लियर। दूसरा है, वे चाहते थे कि पैसा अदा हो जाए। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो सेंटेंस को जोड़ा गया है, इसीलिए इसमें छोटा ई की मात्रा होगा। वे चाहते थे कि पैसा अदा हो जाए, पैसा दे दिया जाए। तीसरा है, पंडित जी ने यजमान के लिए प्रार्थना की। तो पंडित जी यहाँ पे संज्ञा एक ही, यजमान के लिए दूसरा संज्ञा आ गया, तो प्रार्थना की, यहाँ पे बड़ाई की मात्रा होगा। चौथा है, उसने इस रकम की जरा भी परवाह नहीं की। उसने, किसने? उसने एकदम परवाह नहीं की। यहाँ पे दो सेंटेंस को जोड़ा जा रहा है, यहाँ पे छोटी की मात्रा होगा। वे सोचा करते थे कि ये कैसी भले मानस है। तो यहाँ पे वे सोचा करते थे किसके बारे में? यहाँ पे दो, वे सोचा करते थे कि कैसी भले मानुष है ना। तो यहाँ पे आप सोचो, मैं सब बता दूँ आपको, यहाँ पे दो सेंटेंस जुड़ रहा है तो यहाँ पे छोटी की मात्रा होगा, है ना। वे सोचा करते थे कि कैसी भले मानुष है। उसके बाद हम आते हैं दिए गए मुहावरों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। सिर पीटना, दिल काट कांपना, पेट काटना, हृदय पर बर्छिया चलाना, ये सब आप कर सकते हैं। अगर आप चाहो तो या एक ए फोर साइज पेपर ले लो और इस मुहावरे का वाक्य में प्रयोग कर सकते हो। कर लेना बेहतर है मेरे हिसाब से, आप कर लो तो अच्छा होगा, ठीक है। और एक बार मैं दिखा दूँ आपको, ये रहा। अच्छा, अब हम एक्टिविटी की तरफ बढ़ते हैं। अपनी रुचि के अनुसार कोई एक ऐसी गतिविधियां चुनकर लिखिए। यहाँ पे नीचे दिए गए संकेत बिंदु के आधार पर एक कहानी लिखकर दिखाइए। जैसे है रमन, संकेत बिंदु यहाँ पे दिया गया है, रमन ईमानदार, पढ़ा लिखा, बेरोजगार, बाजार, पर्स मिलना, सेठ का पता, पर्स लौटाना, नौकरी नौकरी देना इत्यादि। दूसरा है महान व्यक्ति और साहित्यकार के चित्र एकत्र करके उन्हें एक एल्बम बनाना है। और अपने सहपाठी से के फीस में पैसे चोरी हो जाने पर आपने कैसे आपने कैसे उसकी सहायता की, एक अनुच्छेद लिखना है। तो यहाँ से आप चाहो तो एक ए फोर साइज का पेपर में आप लिख के रख दो, स्कूल जब खुलेगी तो हम देख देंगे, ठीक है। पाठ से आगे हम देखते हैं पुस्तकालय से लेकर या इंटरनेट पर सुदर्शन जी हमारे लिखने वाले लेखक की कुछ और कहानियाँ आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। बच्चों, अब हम कोई नहीं पराया चैप्टर के बुक वर्क करने वाले हैं, है ना। तो देख लेते हैं, सही विकल्प चुनकर लगाए, टिक लगाना है। कवि को क्या भाता था? तो कवि को क्या भाता था? मनुष्य मनुष्यत्व भाता था, इंसानियत भाती थी, है ना। कवि अपने साथ कैसे हंसना चाहते थे? अपने साथ किसे हंसाना चाहते थे? तो हमने क्या देखा? धूल को, मतलब नीचे स्तर के लोगों को, है ना। उसके बाद ग नंबर, सॉरी, कवि को गीत किस लिए दिए गए हैं? क्योंकि विषमता का विष पीने के लिए, न जग की पीड़ा गाने के लिए। तो इसका आंसर होगा जग की पीड़ा गाने के लिए, ठीक है। आप बढ़ते इधर, यहाँ पे देखिए पर्यायवाची शब्द दिया गया है और इसको आपको पुट करना है। तो जैसे है दीन, निर्धन, धनहीन, गरीब, तो राह का क्या होगा? रास्ता, पथ, डग, मार्ग भी हो जाएगा। यत्न का होगा उपाय, तरकीब, साधन या प्रयत्न हो जाएगा, ठीक है। यश का होगा कृति, शोहरत, प्रसिद्धि, प्रतिष्ठा, ख्याति, आप उसको देख सकते हैं। नेह में होगा प्रेम, प्यार और स्नेह। मित्र का क्या होगा? सखा, सहचर, दोस्त या साथी भी लिख सकते हैं आप। और इन शब्दों का क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं। इन शब्दों को उल्टा करके नया शब्द बनाना है आपको। जैसे है जग, उल्टा कर दो तो ये क्या हो गया? गज। जरा तो रजा, है ना, सॉरी जरा तो राज हो जाएगा। राह तो क्या हो जाएगा? हरा, हरा कर दो, चाहे हार कर दो। नाम तो आपको उल्टा करके लिखना है। ये इजी है, बहुत इजी है, आपको बस उल्टा करते जाना हुआ है। उसके बाद मत है और चना है, ये आप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर थ्री, नीचे लिखे संयुक्त व्यंजन के दो दो शब्द लिखना है। जैसे कि शब्द ब, आधा ब और द दिया है, तो इससे दो वर्ड्स बनाए। तो जैसे इसने इन्होंने बनाया क्या? शब्द और शताब्दी, ठीक है। हम ध्येय से बनाएंगे, ध्येय से क्या बनाना पड़ेगा? एक ध्यान लिख देंगे, दूसरा अध्यापिका लिखेंगे, और द्व, द्व आधा द और व, द्व से हमें बनाना है तो द्वार कर देंगे, द्वेष कर देंगे, द्वेष, द्वार, द्वेष। पय, पय से बनाना है तो प्यार, प्यास, है ना। उसके बाद क्या है? और एक स्व है, ये क्या है? स्व। तो स्व का क्या हो जाएगा? स्वर्ग हो जाएगा, स्वच्छ, स्वच्छ हो जाएगा। और स्या से बनाना है तो समस्या, स्याही कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद दंत्य स, मुधन, मूर्धन्य श का प्रयोग केवल संस्कृत तत्सम के शब्दों में ही होता है। बच्चों जैसे देखो जो भी आ, हमारे हिंदी वर्ड्स, हमारे हिंदी शब्द में अगर हमें मूर्धन्य स से कोई शब्द दिखता है तो हमको ये समझ जाना चाहिए कि ये संस्कृत के तत्सम संस्कृत के ही शब्द है। एक्चुअली संस्कृत में तो संस्कृत शब्द कहा जाता है इसे, और उसी वर्ड्स को हम जब हिंदी में लिखते हैं तो उसका नाम हम क्या देते हैं? तत्सम शब्द कहते हैं। हालांकि ये संस्कृत शब्द है। ऋषि, कृषक, अष्ट, निष्ठा, ये संस्कृत शब्द है, लेकिन हम हिंदी में जब इसको इस्तेमाल करते हैं तो इसका नाम हम तत्सम शब्द कह देते हैं। तो यहाँ पे बोला गया कि और कुछ शब्द आपको तत्सम पाठ के पाठ के आधार पे हमको यहाँ पे कुछ लिखना है तत्सम शब्द। जैसे हो जाएगा यहाँ पे विषमता आ जाएगा, पाठ में हमने पद्म भूषण ना सॉरी पाठ के हिसाब से लिखो या आप चाहो तो अलग से भी लिख सकते हो पद्म भूषण, जिसमें ये स आना चाहिए, मूर्धन्य स आना चाहिए, ठीक है। फिर विष लिखो, फिर विशेष लिखो, फिर संतुष्टि लिखो, फिर परिभाषा लिखो, मनुष्यता, वर्ष, ऋषि, अष्ट, ये सब में मूर्धन्य स आ जाता है, ठीक है।
देखो नीचे लिखे शब्द को शब्दकोश क्रम में लिखिए। जैसे कि हमने अल्फ़ाबेटिकली हम लिखते हैं ए बी सी डी के हिसाब से, आ, पहले ए से शुरू होता है फिर बी सी ऐसे करके वर्ड्स लिखते हैं ना, उसी तरीके से आपको शब्दकोश के क्रम में, जैसे कि आ से क्या, पहले आ आता है फिर आ आ आता है, छोटा ही बड़ा ही, फिर क ख ग घ, उस हिसाब से अकॉर्डिंग टू व्यंजन वर्ण और स्वर वर्ण आपको सजाना है। पहले स्वर वर्ण आती है फिर व्यंजन वर्ण, तो अकॉर्डिंग टू स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण आपको इसको सजा देना है। मैं आपको यहाँ पे दिखा दे रही हूँ, आप इसे देख लो, आप इसको कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद बढ़ते हैं हम सब्जेक्ट एनरिचमेंट एक्टिविटी के तरफ में। अपनी रुचि के अनुसार कोई एक गतिविधि चुनकर लिखना है। जैसे देखिए इस कविता में कंटेस्ट आपको याद करना है, फिर आपको सभा में गाना है। कोई सा भी सभा में आए या स्कूल की कोई सभा में आप गा सकते हो। किसी एक देश में होने वाली घटना का प्रभाव देश पर ही दूसरे देश पर भी अवश्य पड़ता है। इस विषय पर एक कक्षा में वार्ता आयोजित कीजिए। हाँ, विशेष बात तो सही है बच्चों। यहाँ पे देखो, पहले हम कोरोना वायरस को ले सकते हैं। पहले देखिए ये कोरोना वायरस कहाँ पे शुरू हुआ था, चीन में हुआ था ना, और जिसके बारे में हम पढ़ते थे, टीवी में देखते थे, न्यूज़पेपर में फॉलो करते थे, लेकिन धीरे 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 वो हमारे देश तक भी आ चुकी है। और ये हम इससे हमें हमेशा इससे सतर्क रहना चाहिए, हमेशा हाथ साफ रखो, हाथ धोया करो। तो इस पे आप एक चाहो तो एक लेख लिख सकते हो। ए फोर साइज पेपर है आपके घर में, आप आराम से कोरोना वायरस के ऊपर आप क्या-क्या जानते हो, क्या-क्या जानकारी आप डेटा कलेक्ट कर लिए हो, आप उस पर लिख सकते हो, ठीक है, ऐसा कर सकते हो। यहाँ पे संकेत बिंदु कुछ दिया गया है, आप चाहो तो वो कोरोना वायरस के बारे में भी लिख सकते हो, देश में कुछ भी हो रहा है तो उसके बारे में आप लिख सकते हो। आ, मैंने आपको यहाँ पे ऐसे बता दिया। आप चाहो तो भूचाल के बारे में लिख सकते हो या सुनामी चाहे के बारे में लिख सकते हो, सूखा के बारे में लिख सकते हो, आतंकवादी के बारे में, गतिविधियों के बारे में आप लिख सकते हो, या विमान हादसे आदि के संदर्भ में आप लिख सकते हो। बच्चों आपके सामने और दो चीज़ मैं आपको बोलना चाहती हूँ कि कुछ दिन पहले बंगाल की खाड़ी से एक साइक्लोन उठी थी ना, जिसको हम, जिसका नाम दिया गया था, सॉरी, जिसका नाम दिया गया था अम्फान साइक्लोन, तूफान, है ना। तो आप चाहो तो उसके बारे में भी डेटा कलेक्ट करके आप एक ए फोर साइज पेपर में लिख सकते हो। विमान हादसा, विमान हादसा हमने कुछ दिन पहले देखा, ट्वेंटी सेवन या ट्वेंटी, ट्वेंटी थर्ड को शायद विमान हादसा एक पाकिस्तान में हुआ था। वो विमान हादसा का क्या नाम था, कैसे हुआ, कितने लोग थे, आप चाहो तो उसकी, उसके बारे में आप नेट में कले, नेट में जानकारी प्राप्त करके ये आप लिख सकते हो, ठीक है। ये सब आपकी एक्टिविटी में आ जाएगी, आप कर सकते हो। यदि मन में, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ बढ़ते हैं, यदि मन में विश्वास हो, दृढ़ निश्चय हो तो हम कुछ भी कर सकते हैं। इस कथन को आ, को आधार बनाकर एक अनुच्छेद आपको लिखना है। तो आपका अगर दृढ़ विश्वास है कुछ कर दिखाने का, इस देश के लिए, आपके मम्मी पापा के लिए कुछ कर दिखाने के लिए, या कुछ बड़ा अफसर बनने के लिए, तो अगर आपके मन में दृढ़ विश्वास है तो आप वो कर, कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है, इस पे भी आप लिख सकते हैं। सच बोलने के लिए हिम्मत चाहिए, इस विषय पर कक्षा में चर्चा कीजिए। कक्षा में तो अभी चर्चा नहीं हो सकती, लेकिन आप इसके बारे में लिख के रख सकते हैं। और इस सच क्यों, हाँ सच बोलना तो बहुत मुश्किल होता है, लेकिन हमेशा सच बोलना चाहिए। लोगों को भी यही हिदायत देना चाहिए कि हमेशा सच बोला करो, है ना। हाँ, इस पे भी आप चाहो तो लिख सकते हो। पाठ के आगे हम देखेंगे गोपाल दास नीरज की, जो कि ये कविता को लिखने वाले कवि है ना, तो इनकी कुछ कविताएं इंटरनेट पे आपको मिल जाएगी, आसानी से मिल जाएगी, आप वहाँ पे इसको देख सकते हैं। अगर आप पाठ से आगे जानना चाहते हैं इनके बारे में, इनकी कविताओं के बारे में, तो आप देख सकते हैं। और यहाँ पे एक चीज़ जानने लायक है बच्चों, यहाँ पे आप देख लीजिए, ये भी हम जान लेते हैं। कविता में हमने पढ़ा था कि जियो और जीने दो, ये वर्ड्स हमें मिला था। अब ये वर्ड्स जो कविता में हमने देखा कि कवि ने इस्तेमाल किया, यूज़ किया है, आखिर ये वर्ड्स कब और कैसे, कहाँ सबसे पहले इस्तेमाल किया गया था। तो यह वाक्य हमारे प्राचीन दार्शनिक जो थे ना, तीर्थकर महावीर जैन, महावीर, हाँ जैन, जैन, हाँ जैन धर्म से बिलोंग करते थे ये महावीर जी। तो जैन ने छठी शताब्दी में, ये तो सिक्स सेंचुरी के टाइम का है ये बात, उन्होंने उस वक्त कहा था, छठी शताब्दी में मानव जाति के लिए प्रस्तुत किया था इन्होंने। इस वक्तव्य में आत्मा ज्ञान और सार्वभौमिक दोनों का पुट मिलता है, इसीलिए जैन धर्म में इसे आत्मबोध के मार्ग में के रूप में अपना अपना लिया गया है। ठीक है, ये पाठ के एक्स्ट्रा हमने जाना। तो बच्चों ये दोनों हमने पढ़ लिया, दोनों चैप्टर के बुक वर्क देख लिया। उम्मीद करती हूँ आपको सब कुछ समझ में आई होगी। अगर नहीं आई होगी तो वीडियो को दोबारा तिबारा आप देखते रहा करो, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद।